बोलो श्री गोवर्धन नाथ की जय, श्री विठलेश राय की जय, बोलो श्री गिरिराज धरण की जय, बोलो श्याम सुंदर श्री यमुने महारानी की जय, बोलो श्रीमद वल्लभाधीश की जय, बोलो श्री गुसाई जी परम दयाल की जय, शिक्षा सागर श्री हरिराय महाप्रभु की जय, बोलो चौरासी वैष्णव की जय। जय श्री कृष्ण। छठे वैष्णव सेठ पुरुषोत्तम दास varta प्रसंग चार एवं पाँच। varta प्रसंग चार। और सेठ पुरुषोत्तम दास एक दिन मंदिर में बैठे हैं। मंदिर वस्त्र करत हते। सो दूरी ते गोपाल दास देखी के मन में विचार कियो, जो अब सेठ जी वृद्ध भये हैं, ताते अब मैं सेवा में तत्पर हूँ। तब गोपाल दास के मन की जानी के बुलाए, बेटा आगे आओ। तब गोपाल दास निकट आई के देखे तो बीस पच्चीस बरस के सेठ हैं। तब सेठ पुरुषोत्तम दास ने गोपाल दास सो कही, जो भगवदीय सदा तरुण हैं, परंतु जो अवस्था होई ताको मान दियो चाहिए, ताते आजू पाछे ऐसी मन में मती लाइयो। भाव प्रकाश। या को अर्थ यह जो गोपाल दास के मन में यह आई जो मैं तरुण हो, सेठ जी वृद्ध हैं, अब मैं सेवा में तत्पर हूँ, यह बात में गोपाल दास को बिगाड़ जानियो, जो तू हम कहा सेवा करेंगे, श्री आचार्य जी जासो कृपा करेंगे वासो ही श्री ठाकुर जी सेवा करवावेंगे। सो तरुण कहा वृद्ध कहा, आजू पाछे ऐसी मन में कबहू मती लाइयो। सो या प्रकार मान मर्दन करी बेगी ही समुझाए। काहे ते गोपाल दास लीला में सेठ की सखी हैं, ताते ए न समुझावे तो और कौन समुझावे। varta प्रसंग पाँच। और एक समय सेठ दक्षिण में गए, तहाँ झारखंड में मंदार पर्वत है, ताके ऊपर मंदार मधुसूदन ठाकुर हैं। सो उह पर्वत ते मनुष्य गिरे तो चोट न लगे अनजाने, और जानी के सगरे पार कही के ऊपर ते गिरे तो देह छूटे, पाछे दूसरे जन्म में कामना सिद्ध होए। ऐसो वह पर्वत को महात्म्य लोक में प्रसिद्ध है।
तहाँ एक बेर श्री आचार्य जी पृथ्वी परिक्रमा करत पधारे हैं। तहाँ एक समय सेठ पुरुषोत्तम दास और एक ब्राह्मण वैष्णव विरक्त संग दो जने गए। सो वहाँ रात्रि हो गई, ताते पर्वत पर सोई रहे। अर्धरात्रि समय एक ब्राह्मण सिद्ध को रूप धरे श्री ठाकुर जी आपू आए। तब सेठ बोले नाही। वो वैष्णव सेठ के संग को पूछे जो तुम कौन हो? तब उन कहियो जो मैं ब्राह्मण हूँ या पर्वत पर रहत हूँ, तुम कौन हो? तब वाने कही हम श्री वल्लभाचार्य जी के सेवक हैं। तब उन ब्राह्मण ने कही हमारे पास मणि है, तू लेउगे? तब वैष्णव ने कही मणि में कहाँ गुण है? तब यह तब वह ब्राह्मण ने कही जितनो द्रव्य चाहिए सो मणि सो मिले। तब वह विरक्त वैष्णव ने कही जो मैं कहाँ करूँगो, जगदीश शेर चुन देओगे। ताते सेठ पुरुषोत्तम दास गृहस्थ हैं, इनको बहुत खर्च है, इनको देऊ। तब ब्राह्मण ने कही जो सेठ जी को जगाओ। तब वह वैष्णव ने जगाई के सेठ जी सो कही यह मणि लेऊ, या सो जितनो द्रव्य चाहिए तितनो होएगो। तब सेठ पुरुषोत्तम दास ने कही जो हमारे तो मणि नहीं चाहिए। तब वह सिद्ध ब्राह्मण मणि लेके फिरी गयो। तब वैष्णव ने सेठ जी सो कहियो तुम मणि क्यों न लिए? तब सेठ ने कही तू क्यों न लियो, पहले तो तोको देत हूँ। तब वह वैष्णव ने कही मैं विरक्त हूँ, मणि कहाँ करूँगो, जगदीश शेर चुन जहाँ तहाँ दे देंगे। तब सेठ ने कही तो को शेर चुन देंगे तो मुको दस शेर हूँ देंगे। कहा जगदीश के कछु टोटो है? सो ब्राह्मण बावरे, मैं श्री ठाकुर जी को आश्रय छोड़ी मणि को आश्रय करूं। पाछे सेठ अपने घर आए। भाव प्रकाश। यह varta में बहुत संदेह है जो सेठ सेवा छोड़ी के दक्षिण क्यों गए? इनको कछु कामना तो नहीं, सो दक्षिण में वहाँ मधुसूदन ठाकुर के वहाँ क्यों गए? तहाँ कहत हैं जो सेठ के मन में यह आई जो दक्षिण में श्री आचार्य जी को जन्म है, सो जन्म स्थान के दर्शन करी आऊं, ताके लिए दक्षिण गए। तब मंदार मधुसूदन ठाकुर सेठ जी सो कहे जो तुम कृपा करी के या पर्वत में मेरे पास आओ तो यह स्थान को पाप दूरी होए। काहे ते मेरे यहाँ अनेक पापी आवत हैं, सो को पर्वत ते महात्म्य सुन के गिरत हैं, सो उनके पाप बहुत भये हैं। ताते सगरे तीर्थ गंगा जी आदि भगवदीय के आईवे को मार्ग देखते हैं। ताते तुम या देश में आए हो तो पवित्र करो, और तुम आओगे तो या तीर्थ को महात्म्य बढ़ेगो। तिहारो तो कछु बिगड़े है नहीं प्रभु के आश्रय ते। या प्रकार मंदार मधुसूदन कहे। तब सेठ जी उह पर्वत पर गए। तब मणि ले के लुभियाए, परंतु सेठ निष्काम है, इनको कछु डर नहीं। ताते जो ऐसे निष्काम होई वामे तीर्थ को पवित्र करीवे को सामर्थ्य होए, तिनको बाधक न पड़े, और सकाम को तीर्थ हु बाधक है। याते जो उह स्थल के महात्म्य ते पर्वत ते गिरे तब मनोरथ के फल पावे। यह कही जताए जो मनोरथ कामना कछु वस्तु की कामना भई तब पुष्टि मार्ग सो गिरे और निश्चय मणि न लिए। ताको अभिप्राय यह जताए जो बिना मांगे हो कछु फल मिले ताके लिए मैं भी बाधक अन्य संबंध होई तो कामना ते तो निश्चय अन्याश्रय होए। ताते सेठ ने हूँ विरक्त वैष्णव सो कही जो बावरे ताको कारण यह जो मणि आदि कछु फल देन आवे तासो बोलनो नाही, आपू ही चलियो जाए। या प्रकार सेठ के दृढ़ आश्रय हतो।
गोवर्धन की रहिए तलेटी श्री गोवर्धन की रहिए। नित्य प्रति मदन गोपाल लाल के चरण कमल चित लइए तलेटी श्री गोवर्धन की रहिए। तन पुलकित व्रज रज में लोटत गोविंद कुंड में नहिए। रसिक प्रीतम हित चित की बातें श्री गिरिधारी जी सो कहिए तलेटी श्री गोवर्धन की रहिए।
जय श्री कृष्ण।